नमस्कार दोस्तों, welcome to study news. Kanha राष्ट्रीय उद्यान भारत का एक प्रमुख राष्ट्रीय उद्यान है। यहाँ की प्राकृतिक सुंदरता पर्यटकों के बीच हमेशा से ही आकर्षण का केंद्र रहा है। कान्हा उद्यान जीव जंतुओं के संरक्षण के लिए विख्यात है। यह अलग अलग प्रजातियों के पशुओं का घर है। इसमें लगभग विलुप्त हो चुकी बारहसिंघा की प्रजातियाँ यहाँ के वातावरण में देखने को मिल जाती हैं। कान्हा उद्यान एशिया के खूबसूरत वन्य जीव रिजर्व में से एक है। कान्हा उद्यान में ऐसे अनेक जीव जंतु मिल जाएँगे जो दुर्लभ हैं, लेकिन कान्हा उद्यान मुख्य रूप से टाइगर रिजर्व है। तो हम इस वीडियो में जानेंगे kanha national tiger park के बारे में। सो लेट्स स्टार्ट. ये राष्ट्रीय उद्यान 940 वर्ग किलोमीटर में फैला है। ये हरा भरा क्षेत्र Satpura की पहाड़ियों से घिरा हुआ है। इन पहाड़ियों की ऊंचाई 450 से 900 मीटर तक है। इसके अंतर्गत Banjar और Helen की घाटियाँ आती हैं, जिन्हें पहले मध्य भारत का राजकुमारी क्षेत्र कहा जाता था। तो इससे आप यहाँ समझ सकते हैं कि ये national park Satpura hills पे madhya pradesh में स्थित है। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान को 1933 में अभ्यारण्य के तौर पर स्थापित कर दिया गया और इसे 1955 में राष्ट्रीय उद्यान घोषित कर दिया गया था। यहाँ की सबसे बड़ी विशेषता खुले घास के मैदान है, जहाँ काला हिरन, बारहसिंघा, sambar, chital और बंदर के का दिख जाना बहुत आम बात है। इस national park के पक्षियों के बारे में बात करें तो यहाँ लगभग 300 पक्षियों की प्रजातियाँ हैं। पक्षियाँ, पक्षियों की इन प्रजातियों में स्थानीय पक्षियों के अतिरिक्त सर्दियों में आने वाले प्रवासी पक्षी भी शामिल हैं। यहाँ पाए जाने वाले प्रमुख पक्षियों में सारस, छोटी बतख, pintail, तालाबी बगुला, मोर, मोरनी और बहुत सारे प्रकार के पक्षी यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएँगे। यहाँ पर कई दुर्लभ प्रकार के जंतुओं की प्रजातियाँ भी आपको देखने को मिलेंगी। उद्यान के पूर्व कोने में पाए जाने वाला भेड़िया, चिंकारा, भारतीय पेंगोलिन, समतल मैदान में रहने वाला भारतीय ऊदबिलाव और भारत में पाई जाने वाली लघु बिल्ली जैसे दुर्लभ पशुओं की प्रजातियों को यहाँ देखा जा सकता है। यहाँ पर जब आप सफारी के लिए जाएँगे तो यहाँ की जीप सफारी सुबह और दोपहर को प्रदान की जाती है। जीप मध्य प्रदेश पर्यटन विकास कार्यालय से किराए पर ली जा सकती है।
कैंप में रुकने वालों को अपना वाहन और गाइड ले जाने की अनुमति है। सफारी का समय सुबह छः बजे से दोपहर को बारह बजे तक, दोपहर में ही तीन बजे से शाम साढ़े पाँच बजे तक निर्धारित किया गया है। तो जिसे यहाँ पर सफारी करनी है, वो इन समय में से किसी भी समय यहाँ पर सफारी कर सकता है। बात करते हैं national park में उपस्थित कान्हा संग्रहालय के बारे में। इस संग्रहालय में kanha park का प्राकृतिक इतिहास संचित है। यह संग्रहालय यहाँ के शानदार टाइगर रिजर्व्स का दृश्य प्रस्तुत करता है। इसके अलावा यह संग्रहालय kanha park की रूपरेखा, क्षेत्र का वर्णन और यहाँ के वन्य जीवों में पाए जाने वाली विविधताओं के विषय में जानकारी प्रदान करता है। तो यहाँ पर आपको kanha national tiger park के बारे में जानने को मिला होगा। So thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.